Good morning U.K.G class, कैसे हैं आप बच्चों? आज आपका इंग्लिश कर्सिव का टर्न है, तो चलिए इंग्लिश कर्सिव की बुक निकालिए। आज हम न्यू Chapter पढ़ेंगे आपका एक्टिविटी टाइम्स, जिसमें है रीड एंड राइट। यहाँ पे है आपका अवर Relations, यानी कि हमारे संबंध। ओके, संबंध यानी जो रिश्तेदार होते हैं। ओके, तो यहाँ पे है आपको दे रखे। सबसे पहले में है आपका G R A N D grandfather, F A T H E R father. यहाँ पे आपके ग्रैंडफादर हैं, दादाजी यानी कि मतलब। तो आपने इसको नीचे वाली लाइंस में भी लिखना है। फिर है G R A N D grandmother, M O T H E R mother, mother grandmother मतलब दादी। ओके, तो आपने नीचे वाली लाइंस में इसको लिखना है। फिर है F A T H E R father, यानी कि पापा या पापा जी। तो आपने क्या करना है, नीचे वाली लाइन में इसको लिखना है। आप देखिए M O T H E R mother, mother माने मम्मी या माँ या माता जी। ओके, तो आपने नीचे वाली लाइंस में इसमें इसको लिखना है। फिर है B R O T H E R brother, यानी कि भाई, आपका बड़ा भाई, छोटा भाई। तो आपने क्या करना है, नीचे वाली लाइंस में लिखना है। फिर है आपका sister, S I S T E R sister यानी कि बहन। तो आपने क्या करना है, नीचे वाली लाइन में इसको भी लिखना है। ओके, फिर है U N N C L E uncle यानी कि चाचा, अंकल मने चाचा। तो आपने क्या करना है, नीचे की लाइन में इसको भी लिखना है। फिर A U N T aunt, aunt माने चाची। तो आपने क्या करना है, नीचे वाली लाइन में इसको भी लिखना है। तो ये क्या है आपके सारे रिश्ते, जो रिश्ते में आते हैं, यानी कि रिलेशन में आते हैं, यानी कि रिश्ते में आते हैं आपके।
उनको हम क्या क्या बोलते हैं? जैसे आपके ग्रैंडफादर हो गए, ग्रैंड मदर हो गई, father, mother, brother, sisters, uncle, aunty, okay. तो ये क्या है आपके Relations में आते हैं। तो आपने क्या करना है, इनको भी याद करना है और अपनी बुक में अच्छी राइटिंग में लिखना भी है, ओके। तो आज का काम आपका यही था, आप कीजिए, अच्छे से कीजिए, ओके।